अस्सलाम अलेकम वेलकम और वेलकम बैक टू मैं चैनल हाइदराबादी टंग्स किचन आज हम बनाएंगे गोंगुरा चिकन अमबाड़ा चिकन के रेसिपी तो चलिए इसके लिए ले हम अमबाड़े की भाजी ले ले लिए ये देखे एक कट्टा लिमें ये भाजी को हम पत पते तोड़ेंगे ये देखे भाजी के पते तोड़ें में तोड़के तीन पानी से धोके छनी में रख लें में पाने निथनने के लिए अभी हम पैन चड़ा लिए गैस पे पैन गरम हो गया कुकिंग ओल दाल देंगे तेल गरम हो गया जो हम भाजी तोड़के रख लिए थे वो दाल देंगे पानी अच्छे से निथार लेके दालिए में ला लेंगे हम कुछ देड़ तक हम तेल में ही फ्राई करेंगे भाजी को यह देखे इस तरह से बीच बीच में हिलाते रहने तो दाख लगती अच्छे से तले गई भाजी इसमें इसी तरह से हम चम्चे से पुरी भाजी को मैश कर लेना रेडी हो गई इसको निकाल दींगे हम अभी हम चिकन को मारिनेट कर लेंगे चिकन को दोके लेली में एक बड़ी से इसकी प्यास दाल दींगे आदा किलो चिकन है आदे किलो से थोड़ा बढ़के अब हम इसमें हल्दी पौड़ा दाल दींगे दो स्पून धन्या पौड़ा दाल दींगे वन स्पून अधर गलेसन पेस्ट दाल दींगे देर स्पून अधर गलेसन का पेस्ट ली में नमक दाल दींगे दो स्पून नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के साथ से लीजिए जितना आपको लगता है गरम मसला पौडर दाल देंगे वन स्पून हमेट गरम मसला पौडर है अब यह सब चीजों के अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम अगर इस तरह से मैरिनेट करके रखना चाहरे तो रख सकते हैं या फिर जब का जब भी बना सकते तो चले एक बर्दन लेंगे हम को कुकिंग ओल दाल देंगे उसमें तेल गरम हो गया चिगन दाल देंगे हम इसमें चिकन दालने के बाद में मिला लेंगे हम इसको हाई फ्लेम पेच है गयास हाई फ्लेम पेच भून लेना कुछ देर मिर्ची की स्मेल थोड़ी खतम होए तक भून लेना हम इसको अब जो हम चिकन में मैरिनेट करते हैं वह इत परतन में थोड़ा पाई दाल के खंगाल के इसमें दाल देंगे साथ में हम थोड़ी सी कॉत्मिर लेंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स हो गया अब हम धकन धापके दस मिनिट के लिए पका लेंगे प्यास और चिकन गलने तक दस मिनिट हो गया चेक कर लेंगे यह देखिए पानी थोड़ा कम हो गया अब हम प्यास को भून लेंगे अच्छा से अब हम जो भाजी तल के रख लिए थे वो आट कर देंगे अच्छे चंचे से पुरी बाज़ा कर देंगे अच्छे चंचे से पुरी बाज़ा कर देंगे कि मैंश कर ली में भाजी को अब हजी दानने के बाद में मिला लींगे जब भी आप अमबाड़की भाजी चिकन के रेसिपी बना रहे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिए अच्छे से मिला लेंगे हम इसको पांच मिनट तक धकन धापके लो फ्लेम पे पका लेंगे हम पांच मिनट हो गया चेक कर लेंगे हम यह देखिए पानी थोड़ा ड्राइ हो गया इसमें का मिक्स कर लेंगे भून लेंगे हम भाजी और चिकन को अच्छे से थोड़ी से को तमिर डालेंगे हम अच्छे यह देखिए और चार्द को अच्छे कि मिक्स कर लेंगे को कुटमी दलने के बाद में फिर से मिक्स कर लेंगे रेडी हो गया सालन यह गोंगोरा चिकन तो हम अभी इसको डिशोट कर लेंगे अगर आप और थोड़ा लूज होना है तो आप थोड़ा पानी दल के लूज ग्रेवी कर लीजिए अपर थीक होना तो इसी तरह से ट्राइ ग्रेवी कर लीजी इसको अब रोटी चावल सबी चीजों के साथ खा सकते हैं कि गर्णिश कर लेंगे हम कुट मिर से तो यह थी आज की रेसिपी गोंगोरा चिकन की यह दिखें इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी हुई अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंस में शेयर कीजिए और रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईए थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में अल्ला हाफीज रूर भीडियो थैंस टुवर्भ्ण सेदस्थ्टाइब कीजिए और शजए कीजिए झाल झाल